असलावलेकूम कैसे हैं आप सब तो आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं चिकन रेशा कवाब बनाने की रेसिपी जो खाने में बहुती मज़िदार होता है और बनाने में बिल्कुल असान होता है तो आप भी एक बार इस तनह से बना के देखिएगा बहुती डेस्टी और बहुती मज़िका बन के तयार होता है तो बिना डेम वेस किये चलते हैं इस रेसिपी की तरफ तो सबसे पहले हमने यहाँ पे एक प्रेशर कुकर ले लिया है और उसमें डाल देंगे आधा किरोग्राम बोनलेस चिकन और चिकन डालने के बाद यहाँ पे एक कप डाल द लेंगे और मिक्स करने के बाद इसमें लिट लगा देंगे और लिट लगाने के बाद हाई फ्लेम पे एक स्टी लेंगे गैस की फ्लेम लो टू मीडियम पे दस से बारा मिनट के लिए इसको कुक करेंगे तो दस से बारा मिनट हो चुके हैं हमारा चिकन और दाल अच्छे स पीस लेंगे तो चिकन के सारे पीसिस को हमने यहां पे निकाल लिया है और दाल को हम मिकसर के जार में निकाल लेंगे और मिकसर के जार में निकालने के बाद हम इसमें बाकी की चीजे एड़ कर देंगे तो सारी दाल हमने यहां पे निकाल लिया अब इसमें बाकी की चीजे ए जीरे का पाउडर और एक टीस्पून जाएगा काली मिर्चो का पाउडर हाफ टीस्पून गरम मसाला पाउडर और हाफ टीस्पून आमचूर पाउडर यानि ड्राए मैंगो का पाउडर इसके बाद तीन से चार हरी मिर्चे डाल देंगे इसके बाद इसमें एक अंडा डाल और अंडर डालने के बाद एक टी स्पून डाल देंगे अधरक लस्टन का पेस्ट और अधरक लस्टन का पेस्ट डालके सारी चीजों को अच्छे से हम पीस लेंगे तो ये देखिए सारी चीज़े अच्छे से पिस चुकी है यहाँ पर, अब जो हमने चिकन लिया था, तो उसको हातों के साथ बहुत ही अच्छी तना से यहाँ पर हम श्रेड कर लेंगे, तो जब ही तो यह हमारे रेशे कवाब बनेंगे, बहुत ही बढ़िया से, तो सारे चि इसमें जो हमने डाल पीसी थी, उसको भी यहाँ पर हम डाल देंगे, तो डाल डालने के बाद हम यहाँ पर एड़ कर देंगे, बारी कटी हुई प्यास, जो के मैंने एक ली थी और इसके बाद बारी कटा हुआ हरा धनिया लिया था, बारी कटा हुआ पुदीना डालेंगे इसके बाद इसमें एड़ कर देंगे एक नीम्बू का रस जिसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा हमारे कवाबों में और सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छी तना से यहां पर हम मिक्स कर लेंगे तो ये देखिए सारी चीज़े बहुत ही अच्छी तरह से हमने मिक्स कर ली है आप इनको शेप दे लेंगे तो हातों को थोड़ा सा तेल के साथ ग्रीज कर लेंगे इसके बाद इसको जैसे नॉर्मल कवाब बनते हैं उसी तरह हम शेप दे लेंगे और देखी हमने पहले से यहाँ पर सारे रेडी करके रख लिये थे तो इतने सब चीज में हमारे 15 से 20 कवाब बनके रेडी हो जाते हैं तो चलते हैं इसके नेक्स टेप की तरफ तो हमने एक बाउल ले लिया है उसमें डाल देंगे एक अंडा और अंडा डालने के बाद इसमें एड कर देंगे थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी लाल मिर्चे डाल देंगे अपने हिसाब से अब डाल दीजेगा और थोड़ा सा दूट डाल देंगे ताकि जब हम कवाब की कोटिंग करें तो थोड़ी मोटी ना लगे और अच्छे से मिक्स करने के बाद अब कवाब को इसमें अच्छे से डिप करके और फॉरण से हम फ्राइ होने के लिए डाल देंगे तो हमें कवाबों को यहाँ पे shallow fry करना है जब तक fry करेंगे जब तक इसमें बहुत ही प्यारा सा golden brown color नहीं आ जाता तो इसको fry होने में कम से कम 6-7 मिनट लगेंगे तो low to medium पे हम इसको अच्छे से shallow fry करेंगे तो यह देखे एक साइट से अच्छे से हो चुके है अब इसकी साइट को हम कर देंगे change और दूसरे साइट से भी अच्छे से fry कर लेंगे तो इसी बीच अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो please subscribe my channel यह आपकी तरफ से हमारे लिए प्यार होता है कि हम अपना अच्छा काम कर रहे है तो please subscribe my channel तो यह देखे हमारे कवाबों में बहुती बड़ी असा golden color आ चुका है कितने बड़ी असा color आया है और खाने में बहुती tasty और मज़ेदार होता है आने वाले रमजान में तो यह recipe को जरूर से बना के देखीगा तो सारे यहां पे हम निकाल लेंगे और बाकी भी इसी तना से fry कर लेंगे तो माशाआलला सुभानला बहुती जबरदस बहुती शानदार बनेते हमारे चिकन रेशा कवाब तो एक बार जरूर से ट्राइ करिएगा और वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करेगा मलते हैं नाक्स वीडियो में तब तक लिटिल देन अल्लाफिस